Adinnadana veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
कामेसु मिच्छाचार वीरमणि सिक्खापदं
Okay, Ratilal Desai sir,
नमो बुद्धाय, जय भीम।
Ratilal Desai sir, आप सुन पा रहे? जय भीम, जय भीम सर, स्वागत है sir.
जय भीम, नमो बुद्धाय Everybody. मेरी आवाज आ रही है?
यस सर, यस सर, आवाज आ रही है सर।
आ रही है सर, आवाज आ रही है।
सभी भाई बहन को नमो बुद्धाय, जय भीम। हम पिछले
नमो बुद्धाय, जय भीम।
जय भीम, नमो बुद्धाय।
श्रद्धेय जी।
हम पिछले दस ग्यारह महीने से ऑनलाइन मिल रहे हैं
बुद्धाय सर।
और कुछ फिजिकल मीटिंग भी करते रहते हैं बीच बीच में। कुछ प्रांतों में हम लोग बड़ी तादाद में भी मीटिंग करते हैं, छोटी छोटी मीटिंग भी करते हैं और हम हर रोज कॉन्सेप्ट सुनाते हैं। कॉन्सेप्ट बहुत ही सीधा साधा है। समण संघ का कॉन्सेप्ट है कि जुड़े और जोड़े। पहले तो हम खुद जुड़े और फिर हमारे रिश्ते नाते मित्रगण सबको जोड़ते रहे। हमारी जो बात है, हमारी यानी कि हमारे महान जो मानव हो गए, महामानव बाबा साहब, पेरियार रामासामी, महात्मा ज्योतिबा फुले, माँ सावित्रीबाई फुले, नारायण गुरु, बिरसा मुंडा और भी कई हमारे महामानव हो गए। इन सब ने अपने जीवन पर्यंत जो संघर्ष किया और संघर्ष करते करते हमारा जो कारवां है उसे आगे बढ़ाते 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 इस मकाम पर लाकर खड़ा कर दिया कि आज कई हमारे लोग भारत के बाहर देश विदेश में भी है और कई हमारे भाई बहन सिविल सर्वेंट बन गए, तो हमारे नेता बन गए, यहाँ तक कि भारत के सर्वोच्च जो पद है उस पर भी विराजमान है।
तो हम लोग जुड़ने और जोड़ने का काम करते हैं। हमें सबको शुक्रगुजार होना है उन लोगों का जिन्होंने समण संघ जो विलुप्त हो गया था, जो भुला दिया गया था, उसे फिर से हमारे सामने ला के खड़ा कर। समण संघ के बारे में जब हम जानकारी प्राप्त करते हैं तब लगता है कि कितना सुंदर, कितना परफेक्ट आयोजन था समण संघ का, और हमारे दादा परदादा कितने समझदार लोग थे, कितने सयाने लोग थे कि वे लोग समण संघ की हर बात को मानते थे। समण संघ सही और सुचारू रूप से चले, इसलिए उन्होंने कुछ नियम बनाए और वे सारे नियम के बदौलत हमारे दादा परदादा ने हमारे देश को महाभारत बना दिया। जो छोटे छोटे राज रजवाड़े में बटा हुआ हमारा देश को एक कर दिया और पूरे भारत के आसपास के इलाके में भी हमारा सरहद फैली हुई थी। पर एक बात हमें याद रखना है कि हमने समण संघ का जो संचालन था, समय समण संघ का जो व्यवस्थाएं थी, उसको भूल गए और उसके भूलने के बदौलत हम पीछे ही पीछे चलते गए, अधोगति की ओर बढ़ गए। और कुछ गिने चुने लोग जो विदेश से आए थे, जो आक्रांता थे, उन्होंने हमारे समण संघ के सारे नियम को, सारी व्यवस्थाओं को समझा और समझने के बाद उन्होंने उसे अपना लिया। समण संघ के ही नियम को अपनाने के बदौलत आज हम देख रहे हैं कि वो गिने चुने लोग आज हमारे भारतवर्ष पर शासन कर रहे हैं।
शासक भी वो है, प्रशासक भी वो है। एक गुने गिने चुने लोग, बहुत ही कम लोग हैं। और हम जो S C, S T, O B C, minority, ये सब मिलाकर नब्बे परसेंट है, पर हम इकट्ठे नहीं हैं, हम बटे हुए हैं। हमारे लोग सबको नेता बनना है, सबको प्रधान बनना है, इसलिए सब अपना एक संगठन खड़ा कर लेते। हमारे परम पूजनीय बाबा साहब ने हमें मंत्र दिया, एक फार्मूला दिया, संगठित हो। तो हमारे लोगों ने उसका मायना ये निकाला कि हर रोज नया नया संगठन बनाते रहो, और ऐसा एक के बाद एक संगठन बनते गए और आज हम लोग उनतीस लाख से भी ज्यादा संगठन खड़ा कर दिया। उसमें से कई संगठन तो फिर सिर्फ पेपर पर है, वो सक्रिय नहीं है, और कुछ संगठन सक्रिय है। उसी तरह कई राजकीय पार्टियां बना दी गई और वो सारी राजकीय पार्टी पूरे देश में बट गई। और इतना ही नहीं, हमारे लोगों को बांटती गई बांटती गई, अलग अलग टुकड़ों में बांटती गई। इसका परिणाम हम देख रहे हैं कि हम लोग परास्त होते जा रहे हैं, हम लोग पीछे हट रहे हैं। और जो मुट्ठी भर लोग थे, जो आक्रांता थे, जिसकी जिसके स्वभाव में न्याय नहीं है, जो अन्यायकारी है, अत्याचारी है, और जो किसी को सुखी नहीं देख सकते, ऐसे लोगों ने हमारे देश पर, हमारे पूरी शासन व्यवस्था पे कब्जा कर लिया। हमारी जो प्रचार व्यवस्था है उस पर भी उन्होंने कब्जा कर लिया और हम कुछ नहीं कर पा रहे।
जो लोग समण संघ का पूरा कॉन्सेप्ट समझे और जिन्होंने समण संघ का और तथागत बुद्ध का पूरा जीवन का अध्ययन किया, उस समय की समाज व्यवस्था का अध्ययन किया और ये जो समण संघ था उसके जो नियम थे और उस नियम के परिणाम पूरा भारत सुखी था। ये भारत विश्व गुरु कहलाया तब कहलाया जब सम्राट ashok इस देश के अंदर शासन थे, शासक थे। चंद्रगुप्त मौर्य इस देश के अंदर शासक थे और ऐसे कई हमारे पुरखे, हमारे बाप दादा परदादा राजा महाराजा थे। पर हमारे कुछ मूर्ख लोगों ने समन का अर्थ श्रमण कर दिया और ये कह दिया कि हम लोग तो श्रमण थे, यानी कि हम तो मजदूरी करने वाले लोग हैं, शासन करना हमारा काम नहीं था, प्रशासन चलाना हमारा काम नहीं था। समन का अर्थ का अनर्थ होने से हमारे लोग गुमराह हो जाते। मान्यवर Kanshiram जी कहते थे कि अगर हम सोशल इंजीनियरिंग करेंगे तो हम हुक्मरान बन सकते हैं, और जिस दिन आप लोग हुक्मरान बन गए उस दिन समस्याओं की जो पिटारा है वो खुल जाएगा, सारी समस्याओं का हल आ जाएगा। पर हमारे लोग इस बात का अर्थ ऐसे निकाल दिया कि हमारी हर समस्या का जो हल है वो राजकीय शासन या सत्ता प्राप्त करने से। सही में ऐसा नहीं है भाइयों बहनों, हमारी समस्याओं का हल समण संघ है। समण संघ ने जो व्यवस्था खड़ी की है, समण संघ जो बोल रहा है कि जुड़े और जोड़े, इसी समण संघ का अगर हमने रास्ता अपना लिया, इसी रास्ते पे हम आगे बढ़ते गए तो बहुत ही जल्द हमारी सारी समस्याओं का निराकरण हो जाएगा, सारी समस्याओं का हल आ जाएगा। हमें कोई राजकीय पक्ष बनाने की आवश्यकता नहीं है। और इसीलिए समण संघ का एक नियम है कि समण संघ कभी भी राजकीय पक्ष नहीं जाए बनाएगा, न कोई राजनीति में जाएगा। समण संघ राजनीति में नहीं जाएगा, लेकिन समण संघ के अंदर जो भी लोग आए हैं उनमें से अगर कोई राजनीति करना चाहता है तो उसे हम रोकेंगे भी नहीं। तो राजनीति कर सकते हैं पर समण संघ नहीं करेगा राजनीति। समण संघ का कार्य है हमारे सारे भाई बहन को इकट्ठा लाना, उन्हें हमें प्रशिक्षित करना है, जोड़ना है। हमें हर मोहल्ले में, हर गांव में संगति यानी कि मीटिंग करनी है। जहां हमारे भाई बहन के पास स्मार्टफोन नहीं है, इंटरनेट नहीं है, उन तक भी हमें पहुंचना है। और उन तक पहुंचने के लिए हमें हजारों लाखों स्पोक बनाने हैं। हर घर से एक स्पोक निकलना चाहिए, ये हमारा ध्येय होना चाहिए। जिस दिन हर घर से एक दिन स्पोक हो गया, उस दिन हमारी माँ, बेटी, बहन के सामने कोई आंख उठाकर नहीं देख सकता। हमारे नवयुवाओं को कोई मार नहीं सकता। वो अपनी जिंदगी अपनी तरीके से जी सकते हैं। उसके लिए हमें शासक बनने की आवश्यकता नहीं, हमें संघ बनाने की आवश्यकता है। अगर संघ बन गया, अगर हम जाति पाति से उभर गए, तो हमें कोई तोड़ नहीं सकता। लेकिन हमारे लोगों को, हमारे जो स्पोक्स है उनको, और जो भी लोग हमारे ये समण संघ की हर रोज ऑनलाइन मीटिंग अटेंड करते हैं, उन सबको ये समझ लेना चाहिए कि हमें सबसे पहले कोई भी व्यक्ति, समाज का कोई भाई बहन हमारी विचारधारा से, हमारे महामानवों के जो मिशन से अछूता न रह जाए। सब तक हमें सब तक हमें पहुंचना है, घर घर हमें जाना है, हर व्यक्ति को हमें मिलना है और उनके कानों में अपनी बात डालनी है। कई लोग कहते हैं कि हम लोग बोलते हैं, मिलते हैं, लेकिन लोग जुड़ते नहीं है। शुरुआत में ये होगा, शुरुआत में ये होता है। मैं जो हमारे संघ, हमारे समण संघ की नकल की है उनके बारे में बताऊं तो उनका भी शुरुआत बहुत ही कमजोर थी और एक साल दो साल नहीं, कई सालों तक, पचास साठ साल तक उनकी संख्या बहुत कम थी, उनका फैलाव कम था और वो हिम्मत नहीं हारे। वो कम थे फिर भी उनके कई पढ़े लिखे नवयुवा संपूर्ण जीवन, फुल टाइमर्स, पूर्ण जीवन उनके मिशन के लिए निकल पड़े। जो मनुवादी व्यवस्थाएं थी उसको पुनः स्थापित करने के लिए उन्होंने अपना जीवन अर्पित कर दिया और काम करते रहे। और उसका परिणाम आप देख रहे हो कि आज पूरे देश पे जो संघीय व्यवस्था है हमारी, उस व्यवस्था को तोड़ मरोड़ रहे हो। वो शासक बनकर दिल्ली की गद्दी पर बैठकर हमारे लोगों का मनोबल तोड़ रहे हैं। और ये सब क्यों हो रहा है? ये सब इसलिए हो रहा है कि हमारे जो नेता है, हमारे जो लीडर बन के घूम रहे हैं, वो लोग को उन लोगों में दीर्घदृष्टि नहीं है, उनमें दिशा का अज्ञान है। वो जानते नहीं है कि वो कारवां कहाँ ले जा रहे हैं। एक बार विश्व प्रसिद्ध लेखक लॉर्ड बर्नार्ड शो यात्रा करने जा रहे थे।
बहुत ही प्रसिद्ध, विश्व के प्रसिद्ध लेखक है, राइटर है। बर्नार्ड शॉ का नाम सब जानते हैं, वो खुद भी बहुत प्रसिद्ध थे। ट्रेन में बैठने के बाद रास्ते में टिकट चेकर आता है, सबकी टिकट चेक कर। लॉर्ड बर्नार्ड शॉ को वो पहचान गया टिकट चेकर। लॉर्ड बर्नार्ड शॉ को टिकट नहीं मिल रही, वो खड़े हो गए, सारे जेब देख रहे, बार बार जेब देख रहे, बैग देख रहे, उनको उनकी टिकट मिल नहीं रही। टिकट चेकर ने कहा, सर आप हमारे देश के इतने महान लेखक हैं, आपको कौन नहीं जानता, और आप बिना टिकट प्रवास नहीं कर सकते। और उनको बोला, आपकी टिकट देखने की मुझे कोई आवश्यकता नहीं है, अब बैठ जाइए। और वो चला गया। ट्रेन आगे चलती गई, ट्रेन आगे चलती गई। अगले स्टेशन पे वो टिकट चेकर दूसरे कंपार्टमेंट में जा रहा था, तो उसने देखा कि अभी भी वो लॉर्ड बर्नार्ड शॉ खड़े हैं और जेब टटोल रहे हैं, बैग टटोल रहे हैं। वो फिर वापिस अंदर आए कंपार्टमेंट में। उन्होंने बोला, भाई साहब, बोले सर आप क्यों परेशान हो रहे हो, मैंने मैं जानता हूँ आपकी टिकट इधर उधर रख दी होगी, लेकिन आप बिना टिकट ट्रैवल नहीं कर सकते। उन्होंने बोला कि भैया आपकी बात तो सही है, मैं टिकट इसलिए तलाश रहा हूँ कि मुझे पता तो चले, क्योंकि उनके इतने प्रवास होते थे, इतने लोग उनको बुलाते थे अपनी लेक्चर स्पीच देने के लिए, तो इसीलिए उनके जो साथ में जो सहायक होते थे वो उनकी टिकट लेके रख लेते थे, कहाँ जाना है, कहाँ किधर जाना है, कब जाना है, कौन सी तारीख, और वो उनको टिकट दे देते थे, उनके साथ भी चलते थे। पर उस दिन ऐसा हुआ संजोग कि उनका सहायक उनके साथ नहीं था और उसको अकेले ट्रैवल करना था, तो इसीलिए उन्होंने उनको टिकट पूछा। उनको पता नहीं कि मेरे को टिकट कहाँ के लेके, और टिकट देखेंगे तो पता चलेगा मुझे कहाँ उतरना है, कौन से स्टेशन पे। इसलिए उन्होंने बोला भाई मुझे टिकट मिले तो मुझे पता चले कि मुझे कौन से स्टेशन पे उतरना है। जब मैं स्टेशन पे उतरूंगा तो वहां लोग आए होंगे मुझे लेने के लिए, वो मुझे ले जाएंगे जहाँ जाना है वहाँ। कहने का मतलब ये है कि वो कहते हैं कि मुझे कहाँ उतरना है वो तो मुझे पता चले। तो आज स्थिति ये है कि हमारे जो समन संगी लोग हैं उनको पता नहीं है कि हमारा मंजिल कहाँ है, हमें कहाँ जाना है।
हमारा ध्येय क्या है, हमारा समण संघ क्या है। हमारे समण संघ में हर रोज कॉन्सेप्ट बताया जाता है, जुड़े और जोड़े, जुड़े और जोड़े। और हमारे महान जो माताएं और हमारे जो महान पुरुष हो गए, हमारी महान बहनें हो गई, उन्होंने जो हमें रास्ता बताया है, उस रास्ते पे हमें आगे बढ़ना है। कैसे बढ़ना है वो भी उनके जीवन से हमें सीखना है। यही तो बात हमारा समण संघ हर रोज बताता है। तो इसलिए पहले तो हमें पता चलना चाहिए कि हमारा ध्येय क्या है, हमें कहाँ पहुंचना है। और इसीलिए हमारा समण संघ हमें हर रोज प्रतिदिन कॉन्सेप्ट बताता है कि तुम आप सारे जितने भी लोग जुड़ते हो उन पे उनको अपना जो मिशन है, अपना जो ध्येय है, वो कहीं हम भूल न जाए। तो ये हमारा एक साधन है, जुड़ना और जोड़ना। ये जुड़ना और जोड़ना ये हमारा साधन है। जिस दिन हम सब लोग जुड़ गए और सबको जोड़ दिए, तो इसी साधन से हम साध्य को प्राप्त कर लेंगे, ध्येय को प्राप्त कर लेंगे। और इसीलिए समण संघ हर रोज मीटिंग करता है, समण संघ संगति करता है। और समण संघ के अंदर किसी कोई असमानता की भावना ना आए, कोई ईगो न टकराए, सबका स्वाभिमान जगे। इसीलिए जब संगति मिलती है तब सब लोग अपने साथ घर से पराठे लेकर आता है, आचार लेकर आता है, और सब लोग मिलकर सब अपना टिफिन, अपने पराठे इकट्ठे करके मिलजुल कर खाते हैं। इससे हमारा भाईचारा बढ़ता है। और हमारे यहाँ जो बैठक व्यवस्था है मीटिंग की, वो भी बहुत सहज और बहुत ही समानता पूर्वक है। न कोई मंच है, न कोई माइक है, न कोई माला है। कोई किसी को माला नहीं पहनाता, न कोई किसी को माला पहनता है। ऐसा भी नहीं है कि कुछ लोग मंच पे बैठेंगे, कोई नीचे बैठेंगे, ऐसा भी नहीं है। सब लोग मंडल बनाकर बैठते हैं। और अगर कोई भाई या कोई सीनियर सिटीजन है या कोई दिक्कत है शारीरिक, तो उनके लिए कुर्सी की भी व्यवस्था हो जाए। सब लोग अपनी जेब से पैसा खर्च करके कुर्सी में भी बैठते हैं और भोजन अपने घर से लाते हैं तो खर्चा होता नहीं है। इसीलिए समण संघ को पैसा या फंड कलेक्शन करने की कोई आवश्यकता नहीं, क्योंकि हम लोग खर्च करते ही नहीं। अगर जरूरी है, आवश्यकता है कि जो खर्च किए बिना चल नहीं सकता, जहाँ थोड़ा बहुत खर्च करना भी पड़ता है, तो हम लोग पैसा इकट्ठा नहीं करते, वो सब हम लोग सोल्जरी कर लेते हैं, सब लोग कंट्रीब्यूट कर लेते हैं, अपने आप में शेयर कर लेते हैं इक्वली, और उसी पैसों से हमारा काम चलता है। अगर हमें यात्रा करनी पड़ती है तो जो भी साधन हो यात्रा का, उस साधन का पूरा खर्चा मिलाकर उसको हम डिस्ट्रीब्यूट कर लेते हैं और स्वाभिमान के साथ हम यात्रा करते हैं। किसी पे हम अवलंबित नहीं होते। हम लोग सब लोग अपने पर ही स्वतंत्रता के आधार पर हम चलते हैं। और हमारे बीच में कोई बड़ा नहीं है, कोई छोटा नहीं है। हम लोग कलेक्टिव लीडरशिप में मानते हैं। तो जितने भी हमारे स्पोक है वो अपनी मर्जी की बात नहीं करते, अपने मन की बात नहीं करते हैं। वो सब हमारे महामानवों ने जो हमें रास्ता बताया, हमारे महामानवों ने जो अनुभव के आधार पर जो ज्ञान प्राप्त किया और जो प्रबोधन हमको बताया, जो मार्ग हमें बताया, उसी महामानव की बात हम लोग जाके हमारे भाइयों बहनों को हर जगह बताते हैं। और इसीलिए हमको स्पोक कहा जाता है, हिंदी में उसको प्रवक्ता बोलते हैं। और ऐसे प्रवक्ता जितने भी हमारे बढ़ते जाएंगे उतने ही हमारी बातें लोगों तक पहुंचेगी, घर घर तक पहुंचेगी, गली गली तक पहुंचेगी, गांव गांव तक पहुंचेगी,
नहीं आएगा, छोटा है।
नगर नगर तक पहुंचेगी।
और जिस दिन हम लोग हर गांव में पहुंच गए, हर नगर में पहुंच गए, तो यकीनन हम लोग हुक्मरान बन गए समझ लीजिए। क्योंकि जो भी लोकतंत्र के अंदर जो भी मंत्री होगा, संतरी होगा, सारे के सारे आपके सामने आके खड़े रहेंगे। समण संघ का आदेश क्या है? वो आके पूछेंगे, बोलो मेरे आका, आपका हुक्म क्या है। इसीलिए समण संघ के किसी भी भाई बहन को राजनीति की ओर जाने की जरूरत नहीं है, राजनीति आपके चरणों में आके गिरेगी। भाइयों बहनों, हमारे जो अनुभवी लोग हैं हमारे बीच, और सुधीर राज सर है, टक्के सर है, परिहार सर है, ये सारे जितने भी लोग हैं वो रात दिन मेहनत करते हैं, वो हमारे लिए मेहनत करते हैं, हमारे समण संघ के लिए मेहनत करते हैं, और उनका मनोबल न टूटे, हमारे किसी भी फोक्स का मनोबल न टूटे, इसलिए आप सबको मैं निवेदन करता हूं कि हर रोज, चाहे हर रोज हम एक ही बात सुनते रहेंगे, लेकिन हम लोग ऑनलाइन मीटिंग में जुड़े, क्योंकि अभी कुछ समय से हम देख रहे हैं कि हमारी संख्या कम होती जा रही है। ये संख्या कम नहीं होनी चाहिए, बढ़नी चाहिए, क्योंकि हमारी संख्या बहुत है। भारत में जहां जाओ वहां हमारे समण संघ की संख्या है। हम तो बाय बर्थ ही समण संघी है, चाहे वो देश में हो या विदेश में हो, जहां भी हो, हम सब पैदा जब पैदा होते तभी समण संघी बन जाते। हमें कोई सदस्यता ग्रहण करने की या कोई हमारे यहाँ समण संघ के सदस्य बनने की कोई फीस नहीं होती। तो भाइयों बहनों, आपने मुझे सुना, मैंने जो बातें बताई है वो मेरे अपनी नहीं है, जो मेरे महा मानव हो गए, जो मेरे लिए मार्गदर्शक बनकर जिन्होंने मुझे मार्ग दिया, उन सब की बातें ही मैं बताता हूँ। और यही बात मैं हर रोज दोहराता हूँ, बार बार दोहराता हूँ, और सब लोगों के बीच में जाकर भी दोहराता हूँ। और जिस दिन हम लोग सब इकट्ठे हो जाएंगे, जब हम छोटे छोटे संगठनों में बटे हुए वो इकट्ठे हो जाएंगे, तो मुझे विश्वास है कि हम लोग बहुत ही जल्द जो समस्याएं, जो प्रॉब्लम्स हम लोग फेस कर रहे हैं अभी, वो सारे प्रॉब्लम का निराकरण हो जाएगा। और संविधान जो हमारा नेतृत्व कर रहा है, संविधान जो हमारे लिए बाइबल है, गीता है, कुरान है, उसी संविधान का जिस दिन इम्प्लीमेशन हो जाएगा उस दिन बाबा साहब का सपना पूरा होगा। बाबा साहब का सपना पूरा करना ये हम सब बाबा साहब के मानस पुत्रों का कर्तव्य है। हम लोग पे बैक टू सोसाइटी चंदा देकर नहीं कर सकते हैं, हम लोग पे बैक टू सोसाइटी समय देकर कर सकते हैं। हमें समय देना है, समय नहीं देंगे और सिर्फ बातें करेंगे तो काम नहीं होने वाला। काम को अंजाम तक पहुंचाना है, ध्येय को मंजिल तक पहुंचाना है और हमारा ध्येय प्राप्त करना है तो हमें हफ्ते में कम से कम एक दिन, दो दिन देना पड़ेगा। और हर रोज शाम को भी हमारी ऑनलाइन मीटिंग में बैठ के हमारा कॉन्सेप्ट सुनना पड़ेगा, हमारे भाइयों के परिचय देखने पड़ेंगे और साथ में हमारे भाइयों को जोड़ने के लिए भी कुछ समय देना पड़ेगा हर रोज। बस यही बात करके मैं आप सबका धन्यवाद करता हूँ। साधुवाद। जय भीम, नमो बुद्धाय।
आप सभी से ये निवेदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी हैं और आपको लगता है कि धम्म की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भाषा में कन्वर्ट करके आगे बढ़ानी चाहिए या प्रिंट में किताब में छापनी चाहिए या इसकी जो ऑडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए, तो आपको लिबर्टी है, आपको छूट है। ये सभी कॉपीराइट फ्री हैं। आप अपने फेसबुक पे, अपने पेज पे, अपने ट्विटर पे या अपने हैंडल पे या लिंक को कहीं भी शेयर कर सकते हैं, कहीं भी चला सकते हैं। आप यूट्यूब पे भी चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं। इसके लिए इजाज़त लेने की या परमिशन ले लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप इसको अपना मान के चलाएं, क्योंकि धम्म सबका है। हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुरुषों का है, उन्हीं की बात को सरल भाषा में बताते हैं। हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पर कि हम इसको लोड कर देते हैं, बाकी सारी ये पूंजी आपकी है। धन्यवाद।
धम्मं शरणं गच्छामि।
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saranam gacchami.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchami.
Sanghaṃ saranam gacchami.
Sanghaṃ saranam gacchami.
Dutiyampi Buddhaṃ saranam gacchami.
Dutiyampi Buddhaṃ saranam gacchami.
Dutiyampi Dhammaṃ saranam gacchami.
Dutiyampi Dhammaṃ saranam gacchami.
Dutiyampi Sangham saranam gacchami.
Dutiyampi Sangham saranam gacchami.
Tatiyampi Buddhaṃ saranam gacchami.
Tatiyampi Buddhaṃ saranam gacchami.
Tatiyampi Dhammaṃ saranam gacchami.
Tatiyampi Dhammaṃ saranam gacchami.
Tatiyampi Sangham saranam gacchami.
Tatiyampi Sangham saranam gacchami.
Sadhu, sadhu, sadhu.